इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे फैनकोड साइप्रस टी टेन के दोस्तों आज के होने वाले सेकेंड क्वार्टर फाइनल मैच के बारे में। दोस्तों आज का second quarter final match LIZ और दोस्तों EVE टीम के बीच खेला जाएगा। यह मैच दोस्तों ध्यान रखिएगा दोपहर के एक बजे से स्टार्ट होगा। इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको इस मैच से रिलेटेड स्मॉल लीग का अपना फाइनल टीम शेयर कर रहा हूं और साथ ही साथ दोस्तों देखो ये क्वार्टर फाइनल मैच है, ठीक ना, तो मे बी कोई न्यू प्लेयर स्क्वाड में आता है या दोस्तों जो भी मैं अभी आपको टीम दे रहा हूँ इस वीडियो में उसमें कोई भी चेंजेज होता है तो फाइनल कॉम्बिनेशन इस मैच का मैं फिर से आपको अपडेट करके टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा। आप सभी दोस्त टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, इसका लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। और साथ ही साथ दोस्तों यदि आप इस मैच में खुद से अपना टीम बनाना चाहते हो तो आपको इस वीडियो में प्रॉपर मैंने बताया कि किस प्लेयर को आपको स्मॉल लीग में ट्राई करना है, यदि आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो किस प्लेयर को आपको ग्रैंड लीग में ट्राई करना है, और यदि आप रिस्क लेना चाहते हो तो किस तरह से आप रिस्क ले सकते हो, क्या दोस्तों आपका कैप्टन बीसी दोस्तों इस मैच में होना चाहिए। तो वीडियो दोस्तों पूरा वॉच कीजिएगा, ठीक ना। और बाई चांस कोई क्वेश्चन होता हो तो नीचे तो मैं हूँ, आप कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं। और एक चीज़ का दोस्तों ध्यान रखिएगा, यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट कोशिश कीजिएगा नोटिफिकेशन का घंटी बजा दे, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको इजीली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक ना दोस्तों। बात करते हैं दोस्तों हम लोग LIZ और दोस्तों EVE के मैच में कॉम्बिनेशन कैसे बनाएंगे। तो दोस्तों इस मैच का कॉम्बिनेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन से। विकेट कीपिंग सेक्शन में आएगा तो दोस्तों आपको इस मैच में दो बेस्ट ऑप्शन मिलेंगे, एम हजाइफा और दोस्तों एस पंडित। अब दोस्तों देखो दोनों प्लेयर का ना परफॉर्मेंस इस टूर्नामेंट में एक जैसा रहा है, किसी ने भी दोस्तों ऐसा नहीं कि आपको बहुत ज़्यादा आउटस्टैंडिंग परफॉर्म करके दे दिया हो। सबसे पहले बात करते हैं दोनों में से हमें किसे एक को लेना चाहिए। तो दोस्तों देखो मोहम्मद हजाइफा आपको सभी मैच में फोर्थ राउंड बैटिंग करने आते हैं, वहीं दोस्तों एस पंडित आपको सभी मैच में फिफ्थ राउंड बैटिंग करने आते हैं। परफॉर्मेंस देखें तो हजाइफा इस टूर्नामेंट में अभी तक जितना भी मैच खेले उसमें दोस्तों दो मैच में इन्होंने थर्टी प्लस स्कोर किए हैं। और वहीं दोस्तों एस पंडित इस टूर्नामेंट में अभी तक इनका जो हाईएस्ट स्कोर रहा है वो दोस्तों ट्वेंटी फोर रहा है, और वो भी दोस्तों एक टाइम ही किए है। उसके बाद दोस्तों इन्होंने जितना भी स्कोर किया वो दोस्तों दस रन से नीचे ही किए है। और साथ ही साथ दोनों आपको एक्स्ट्रा पॉइंट विकेट कीपिंग से देते ही है। तो यदि दोस्तों दोनों प्लेयर का परफॉर्मेंस देखोगे तो इसमें मैं रिकमेंड करूंगा आप फर्स्ट प्रेफरेंस एम हजाइफा को देना, क्योंकि एक तो बैटिंग टॉप ऑर्डर में कर रहे हैं और साथ ही साथ आपको बैटिंग से स्कोर भी कर रहे हैं। आप ग्रैंड लीग में चाहो और सिलेक्शन परसेंट के हिसाब से जाना चाहते हो तो आप एस पंडित के साथ जा सकते हो। अब बात करें दोस्तों हम लोग बैटिंग सेक्शन, तो बैटिंग सेक्शन में दोस्तों जे अली शाह तो भाई आपके टीम में होने ही चाहिए। और आज के मैच के दोस्तों बहुत ही सेफ और बेस्ट ऑप्शन रहेंगे जिन्हें आप डायरेक्ट कैप्टन कर सकते हो। कमाल के दोस्तों फॉर्म में चल रहा है, बैटिंग हो या दोस्तों बॉलिंग हो, ड्रॉप नहीं कीजिएगा। फिर नीचे आएगा दोस्तों तो आपको यूसा, ये भी दोस्तों ऑलराउंडर प्लेयर है जो दोस्तों आपको दो ओवर बॉलिंग और साथ ही साथ ओपन बैटिंग करने आएंगे जे अली शाह के साथ, इन्हें भी आपको ड्रॉप नहीं करना है। सभी टीम में दोस्तों आप ट्राई कर सकते हो। फिर नीचे आएगा दोस्तों तो आपको राना भट्ट का ऑप्शन मिलेगा, जो दोस्तों आपको ओपन बैटिंग करते हुए दिखेंगे ईबी के लिए। और साथ ही साथ देखो बॉलिंग इनका कंफर्म नहीं रहता है, लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ इंपॉर्टेंट मैच है तो एटलीस्ट आपको एक ओवर बॉलिंग करके दे सकते हैं। ग्रैंड लीग में दोस्तों आप चाहो इन पे रिस्क लेने का तो ले सकते हो, लेकिन मैं स्मॉल लीग में दोस्तों रिकमेंड करूंगा टीम में रख लीजिएगा, सामने वाले के टीम में होंगे ही। फिर नीचे आएगा दोस्तों तो लक्ष्यमान बंदे का दोस्तों बैटिंग से बहुत ही कमाल का परफॉर्मेंस रहा है। इनका लास्ट यदि पाँच से छः मैच देखो बहुत अच्छा रहा है और लास्ट दो तीन मैच में दोस्तों ये आपको बॉलिंग भी कर ले रहे थे। देखो मुझे नहीं लगता है कि इस मैच में इन्हें बॉलिंग करना चाहिए क्योंकि पार्ट टाइम बॉलर है, लेकिन बैटिंग से दोस्तों आप डेफिनेटली आप इनसे उम्मीद रख सकते हो। यदि स्टार्टिंग का दस बॉल खेल लिया तो बंदा दोस्तों पचास रन स्कोर कर देगा, क्योंकि इस टूर्नामेंट में दोस्तों दो दो बार एट्टी प्लस स्कोर ऑलरेडी कर चुके हैं। फिर नीचे आएगा दोस्तों तो आपको एस जिया का ऑप्शन मिलेगा, जिन्हें दोस्तों हम लोग ट्राई करेंगे नहीं। अब बात करते हैं दोस्तों हम लोग ऑलराउंडर सेक्शन, तो ऑलराउंडर सेक्शन में आएगा दोस्तों तो आपको एस आई का ऑप्शन मिलेगा, जो दोस्तों आपको डेफिनेटली सेकेंड राउंड बैटिंग करने आएंगे और साथ ही साथ आपको दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग करके देंगे। मेनली दोस्तों पावर प्ले में बॉलिंग करते हैं ओवर नंबर वन और दोस्तों ओवर नंबर थ्री, नहीं तो दोस्तों ओवर नंबर वन, नहीं तो दोस्तों ओवर नंबर फोर, इस तरह से दोस्तों इनका बॉलिंग का रहता है। बैटिंग भी दोस्तों इनका ठीक ठाक रहा है, डेफिनेटली आप ट्राई कर सकते हो। ग्रैंड लीग में दोस्तों आप चाहो तो इन पे बाईस कैप्टन करके भी रिस्क ले सकते हो, बंदे ने परफॉर्मेंस अच्छा किया है। फिर नीचे आएगा दोस्तों तो आपको एस खान का ऑप्शन मिलेगा। अब दोस्तों देखो एस खान का रिसेंट मैचों में बॉलिंग से थोड़ा सा डाउनवर्ड परफॉर्मेंस रहा है, बट स्टिल बैटिंग से इन्होंने आपको मैनेज कर दिया है, बैटिंग से आपको सभी मैच में पॉइंट दे रहे हैं। तो मैं एज अ बैट्समैन दोस्तों रिकमेंड करूंगा आप टीम में दोस्तों आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। बैटिंग पोजीशन का बात करें तो आपको दोस्तों डेफिनेटली फर्स्ट राउंड बैटिंग करने आएंगे। फिर नीचे से दोस्तों मैं अपने टीम में एस अख्तर को पिक करूंगा। अब दोस्तों आप नीचे आएगा तो नीचे दोस्तों आपको एम खान और दोस्तों एस खान का ऑप्शन मिलेगा। अब दोस्तों देखो दोनों में से डेफिनेटली एक प्लेयर आपके टीम में होने ही चाहिए। एम खान दोस्तों आपको सेकेंड राउंड बैटिंग करने आएंगे और साथ ही साथ दोस्तों आपको दो ओवर डेथ में बॉलिंग करेंगे। एस खान दोस्तों आपको डेथ में बॉलिंग नहीं करते, मिडिल फेज में दोस्तों बॉलिंग करते, मेनली दोस्तों ओवर नंबर सिक्स और दोस्तों एट, और साथ ही साथ आपको थर्ड राउंड बैटिंग करने आ जाते हैं। दोनों का परफॉर्मेंस देखें तो दोस्तों दोनों का परफॉर्मेंस एक जैसा ही रहा है। तो मैं दोस्तों यहाँ पे आपको सिंपली क्या रिकमेंड करूंगा, यदि दोस्तों LIZ की टीम दोस्तों बॉलिंग फर्स्ट करती है तो फिर मैं रिकमेंड करूंगा एम खान को रखना, क्योंकि बंदा दोस्तों डेथ में बॉलिंग करने वाला है और अपनी टीम का दोस्तों कैप्टन भी है। यदि दोस्तों LIZ की टीम बॉलिंग सेकेंड करती है तो फिर दोस्तों आप एस खान को ट्राई कर सकते हो, क्योंकि एस खान दोस्तों बैटिंग से आपको ज़्यादा स्कोर करके दे सकते हैं। मैं राइट हूँ एम खान को टीम में रख रहा हूँ, आप ये वाला रोटेशन अकॉर्डिंग टू टच जा सकते हो। फिर नीचे आएगा दोस्तों तो आपको आर जायसवाल का ऑप्शन मिलेगा। जायसवाल का दोस्तों परफॉर्मेंस कुछ खास रहा नहीं है, इसलिए मैं ट्राई नहीं कर रहा हूँ। आप ट्राई करना चाहते हो जीएल में दोस्तों आप कर सकते हो, अदरवाइज ड्रॉप करके आप चल सकते हो। अब बात करें दोस्तों हम लोग बॉलिंग सेक्शन, बॉलिंग सेक्शन में बी कतारी सबसे पहले पिक कर लो। बंदा का दोस्तों परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा रहा है, आपको डेथ में दोस्तों सिर्फ और सिर्फ बॉलिंग करने आएंगे, विकेट टेकर बॉलर है, ईवी के लिए दोस्तों इन्होंने सभी मैच में आपको विकेट प्रोवाइड किए, मैं रिकमेंड नहीं करूंगा ड्रॉप करने का, ध्यान रखिएगा। 46% सिलेक्शन क्यों है मुझे नहीं मालूम, लेकिन इनका सिलेक्शन मुझे उम्मीद है कि ऑटोमेटिक इंक्रीज हो जाएगा। फिर नीचे आएगा दोस्तों एम हुसैन, आप टीम में ट्राई कर सकते हो, आपको पावर प्ले में बॉलिंग करेंगे। दोस्तों देखो एम हुसैन के साथ एक चीज़ मैंने माइनस पॉइंट क्या देखा है ना कि समटाइम दोस्तों आप इनके सामने देखो बैट्समैन कौन होंगे, आप यहाँ से क्लियर समझोगे। देखो इनके सामने दोस्तों बैट्समैन होने चाहिए जे अलीसा जो ओपन बैटिंग करेंगे, यूसा, दोनों दोस्तों एक तगड़े हार्ड हिटर बैट्समैन है और वहीं दोस्तों पावर प्ले में एम हुसैन बॉलिंग करेंगे। तो दोस्तों यदि आप जे शाह को कैप्टन कर रहे हो, वाइस कैप्टन यू शाह को कर रहे हो, तो फिर दोस्तों एम हुसैन को रखने का कोई कोई बेनिफिट ही नहीं है। तो आप चाहो तो इन्हें ग्रैंड लीग में आप इनको ड्रॉप करके अदर प्लेयर पे रिस्क ले सकते हो, ठीक ना। नीचे जैसे दोस्तों आपको एच उल्ला का ऑप्शन मिलेगा, एफ मोहम्मद का ऑप्शन मिल जाएगा। ये दोनों प्लेयर को दोस्तों आप चाहो तो ग्रैंड लीग में ये इनके जगह रोटेट कर सकते हो। बात करें दोस्तों इस मैच से रिलेटेड कैप्टन बीसी ऑप्शन, तो दोस्तों कैप्टन में जा रहा हूं अभी के लिए जे अली शाह के साथ और वाइस कैप्टन दोस्तों मैं एस आई को किया हूं। लेकिन ध्यान रखिएगा वाइस कैप्टन के लिए जो मैंने एक ऑप्शन बताया था आपको यू शाह, एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। जो मैंने अभी आपको रोटेशन बताया वो वाला यदि आप बॉलिंग सेक्शन में रोटेशन कर रहे हो तो आप इन्हें भी वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। ग्रैंड लीग के लिए दोस्तों मैं आपको दो कैप्टन बीसी का ऑप्शन दूंगा, एक बैट्समैन और दोस्तों एक बॉलर को। फर्स्ट दोस्तों बैट्समैन रहेंगे जे लक्ष्मण, एक अच्छे दोस्तों हार्ड हिटर बैट्समैन है और ये पिच दोस्तों बैट्समैन के लिए बहुत ज़्यादा सूटेबल है और जो बैट्समैन दोस्तों ओपन बैटिंग करने आते हैं, तो आप चाहो तो कैप्टन बीसी ग्रैंड लीग में इन्हें ट्राई कर सकते हो। और यदि किसी बॉलर में आप ट्राई करना चाहते हो तो बी के तारी पे ज़्यादा फोकस कीजिएगा, डेथ में बॉलिंग करने आते हैं। अभी के लिए दोस्तों ये टीम अपना फाइनल टीम है, आप सभी दोस्त इस टीम का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और दोस्तों कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके रखिए। टॉस के बाद दोस्तों यदि टॉस को ध्यान में रखते हुए कोई भी चेंजेस करना होगा तो फाइनल कॉम्बिनेशन मैं फिर से आपको अपडेट करके टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा। आप सभी दोस्त हो सके तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, इसका लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों कोशिश कीजिएगा नोटिफिकेशन का घंटी बजा दे, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक ना दोस्तों। फिर मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट टी टेन के वीडियो में। जय हिंद दोस्तों, take care and bye bye.